वेंट्स वीडियो में अन्बॉक्स कर रहे हैं कि SSD 240GB की हम इस SSD को वहाँ यूज कर सकते हैं जब हम प्रोसेसिंग हमारी दूसरी हाट इस यूज कर लेते हैं तो यह हमको काफी अच्छी एल्प करती है स्पीड के ओपर तो आए इसको अन्बॉक्स करते हैं अब्जन से ऑन्नाइन इसकी प्राइस मेर को मार्किट के बरावरी पड़ी है यह मुझे घर में डिलीवर हो गया इसली यह इसका बिल है और यह यूनिट है सो इस यूनिट को भी हम अन्बॉक्स कर लेते हैं इस पे लिखा हुआ है इसकी 240 GB की कैपेसिटी है इसका ब्राइंड नीम है इसी गेट बार कुड़ा कुछ इसकी इस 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 इप्रमिशन यहां दी हुए है यह SSD प्रापरली प्राइंड है Amazon में इसी प्राइस रेंज में आपको और भी ब्रैंड्स की SSD मिल जाएंगी और अलग-अलग capacities की भी कुछ इससे महंगी हैं और कुछ इसके comparable प्राइस में भी है यह हमने प्राइन हाड इसक है वह इसके साथ ही लगा कर यह देखिए इसमें एक छोड़ सा मैनुल है और इस प्लास्टिक की flexible packing में इसको पैक किया हुआ है इसमें इसकी कुछ information आपको मिल जाएगी कुछ अलग-अलग languages में इसमें information दी हुई है अब देख सकते हैं यह इस तरह से unit है और इस में यह दो जो connector साब देख रहे हैं एक power के लिए और एक data transfer के लिए इसमें sata cable से हम transfer करेंगे लगाने के लिए इसमें screw के positions भी दिये हुए बहुत ही light weight है as compared to दूसरी hardest तो इसका weight मालूम भी नहीं चल रहा है इसकी performance उस मुकाबले में काफी अच्छी मिलती है हमारी cabinet जैसी होती है computer की horizontal या vertical उसके नुसारा में से fit कर सकते है horizontal में से easily रखा भी जा सकता है मार्किट में एक iron plate मिलती है जिसमें एक तरफ बड़ी hard disk लग सकते है और एक तरफ ही छोटी या फिर एक single वाली जो इस hard disk के लिए भी आती है उसको हम जिस तरह से दूसरी hard disk लगाते हैं फिर उस plate की साथ से इसको उसमें fit कर सकते है I hope you will like the video please share it have a nice day